हेलो स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव, मैं आज आपके लिए Math के क्विज क्वेश्चन लेकर आया हूं जो रेलवे और ssc एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। यदि संख्या, संख्या है चार दो पाँच एक चार पाँच छः और तीन, ये प्रत्येक विषम अंक, तो ये हो जाएगा विषम अंक को अपन थोड़ा बड़ा कर देते हैं, सम अंक को छोटा, फिर विषम अंक, फिर सम अंक, फिर विषम अंक, फिर सम अंक, फिर विषम अंक और फिर सम अंक। प्रत्येक विषम अंक में तीन जोड़ा जाता है, तो विषम अंक में तीन, तो ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा आठ, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा पाँच। और प्रत्येक सम अंक में एक घटाया जाता है, तो ये हो जाएगा इधर पाँच, तीन, चार और तीन। इस प्रकार से बनी संख्या के सबसे बड़े और सबसे छोटे अंक का अंतर, तो सबसे बड़े अंक कौन सा हो गया? आठ। सबसे छोटा अंक कौन सा हो गया? सबसे छोटा अंक, सबसे छोटा अंक एक, सम, विषम, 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 विषम अंक में क्या जोड़ना है? आठ माइनस तीन, आठ माइनस तीन कितना हो गया? पांच। आगे देखिए स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, त्रिभुज एबीसी में ए बराबर चालीस और बी बराबर सत्तर, तो बहिष्कोण एक का मान ज्ञात कीजिए। तो एक त्रिभुज है, ए बराबर कितना? चालीस डिग्री, बी बराबर कितना है? बी बराबर ए, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, बी बराबर सत्तर। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है? एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी में से चालीस चला गया, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस में सत्तर चला गया, तो ये भी सत्तर। तो बहिष्कोण ये, ये पूरा कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी माइनस चालीस डिग्री बराबर एक सौ चालीस डिग्री। आगे देखिए स्टूडेंट्स, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य 2500 है और विक्रय मूल्य तेईस सौ पिचहत्तर है तो प्रतिशत हानि ज्ञात कीजिए। खरीदा कितने में? 2500 में। बेचा कितने में? तेईस सौ पिचहत्तर में। कितने कम में बेचा? 125 में। 125 बटा क्रय मूल्य 2500 इंटू सौ, तो दो जीरो से दो जीरो, 125 में 25 का भाग देंगे, 6% की हानि। आगे देखिए स्टूडेंट्स, एक क्रम में व्यवस्थित 11 संख्याओं का औसत 41, पहली 5 संख्याओं का औसत 18 और अंतिम 5 संख्याओं का औसत 64, तो छठी संख्या कौन सी है? 11 संख्याओं का औसत कितना था? 11 इंटू इकतालीस, चार सौ दस, चार सौ दस इंटू चार सौ दस प्लस इकतालीस, चार सौ इक्यावन पूरी संख्या थी। पहली पांच संख्याओं का औसत पांच इंटू अठारह बराबर पहली पांच का नब्बे, अंतिम पांच इंटू चौसठ का कितना? तीन सौ बीस, तीन सौ बीस और नब्बे, तीन सौ बीस और नब्बे हो जाएगा चार सौ दस। पूरी संख्या कितनी थी? पाँच सौ इक्यावन माइनस चार सौ दस, ये हो जाएगी ग्यारह संख्या का, ये दस संख्या का है चार सौ दस, तो इनमें से चला जाएगा चार सौ दस चला जाएगा तो इकतालीस। आगे देखिए स्टूडेंट्स, पांचवा क्वेश्चन, अक्स और वाई सोने और प्लेटिनियम की दो मिश्र धातु है। जब इन धातुओं को क्रमशः पांच अनुपात दो और पांच अनुपात सात के अनुपात में मिश्रण बनाकर तैयार किया गया, तो हम इन मिश्र धातु को समान मात्राओं में पिघलाकर एक तीसरी मिश्र धातु बनाते हैं, तो सोने की मात्रा और प्लेटिनम की मात्रा कितनी है? ये कितना है? पांच अनुपात दो और पांच अनुपात सात, ये अनुपातों का हो गया सात, ये अनुपातों का योग हो गया आठ। अपन इनको एक अनुपात एक में मिलाना है, एक अनुपात एक में, तो ये हो जाएगा दो, ये इन दोनों का बारह सताम चौरासी, ये सात, ये बारह, ये सात, ये हो जाएगा बयालीस, तो ये हो जाएगा बारह पंजे साठ, इधर हो जाएगा बारह के सात पंजे पैंतीस, ये हो जाएगा बयालीस, और इधर हो जाएगा बारह दुना, ये हो जाएगा साठ और पैंतीस, साठ और पैंतीस का हो जाएगा नाइन्टी फाइव, और इसका हो जाएगा बारह दून, बारह दूना चौबीस प्लस चौबीस प्लस उनचास, चौबीस प्लस उनचास तिहत्तर, तो इनका अनुपात हो जाएगा पिचानवे अनुपात तिहत्तर। आगे देखिए स्टूडेंट्स छठवां क्वेश्चन, यदि छः अठारह उनचालीस और अक्ष समानुपात में है तो अक्ष का मान, तो ये हो जाएगा छः अनुपात अठारह समानुपात उनचालीस अनुपात अक्ष, तो अनुपातों का बाहरी संख्याओं का गुणनफल बराबर अंदरूनी संख्याओं का गुणनफल, तो अंदरूनी संख्या अठारह इंटू उनचालीस बटा छः, छः से तीन बार, उनचालीस इंटू तीन, उनचालीस को तीन से मल्टीप्लाई करने पर अक्ष बराबर एक सौ सत्रह। आगे देखिए स्टूडेंट्स सातवां क्वेश्चन, निम्नलिखित पाई चार्ट के अनुसार वैज्ञानिक कैलकुलेटर का निर्माण दर्शाया गया है। यदि 500 कैलकुलेटर का निर्माण किया गया, कितने कैलकुलेटर का निर्माण किया गया? 500 कैलकुलेटरों का निर्माण किया गया, तो निर्माता को कितने की लाभ? चौवालीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त हो सके। तो चौबीस प्रतिशत प्रत्येक श्रम लागत, प्रत्येक श्रम लागत कितना हो जाएगा? चौबीस प्रतिशत बराबर, तो चौबीस प्रतिशत बराबर कितना? एक लाख। अक्ष बराबर कितना हो जाएगा? अक्ष बराबर हो जाएगा एक लाख बटा चौबीस इंटू सौ। ये कितने कितने कैलकुलेटर थे? पाँच सौ। कितने कैलकुलेटर थे? पाँच सौ। दो जीरो से दो जीरो, पाँच से दो बार, दो हजार भाग चौबीस, दो हजार में चौबीस का भाग देंगे तो लगभग आठ सौ तैंतीस, आठ सौ तैंतीस, आठ सौ तैंतीस। अब कितने का लाभ हो रहा है? चौवालीस का, तो आठ सौ तैंतीस, आठ सौ तैंतीस इंटू एक सौ चौवालीस बटा सौ, तो ये हो जाएगा बारह सौ। आगे देखिए स्टूडेंट्स आठवां क्वेश्चन, 2000 की राशि 8.25 प्रतिशत वार्षिक दर से 7 फरवरी 2022 से 20 अप्रैल 2022 की अवधि के लिए, तो 7 फरवरी 2022 में कितना दिन हो गया? 21 दिन। फरवरी और मार्च में 31 और अप्रैल, तो ये हो जाएगा कितना दिन? फरवरी मार्च अप्रैल, ये हो जाएगा बहत्तर दिन।
तो बहत्तर बटा तीन सौ साठ ये हो जाएगा एक बटा पाँच, एक बटा पाँच। तो मूलधन कितना है? दो हजार गुणा दर कितनी है? आठ पॉइंट पच्चीस इंटू मूलधन गुणा दर गुणा समय कितना हो जाएगा? ऊपर एक हो जाएगा, नीचे आ जाएगा पाँच इंटू बटा सौ, पॉइंट जाएगा, नीचे आ जाएगा सौ, एक दो तीन जीरो से एक दो तीन जीरो से तीन जीरो, तीन जीरो से तीन जीरो, दो से ये पाँच बार पचम पच्चीस, पच्चीस ती पिचहत्तर, फिर पच्चीस ती पिचहत्तर तैंतीस रुपया। आगे देखिए स्टूडेंट्स दसवां क्वेश्चन, बीस महिलाएं एक कार्य को पंद्रह दिन में कर सकती है। बीस महिलाएं, बीस वुमेन एक कार्य को पंद्रह दिन में कर सकती है। सोलह पुरुष, सोलह मेन उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। सोलह तो पंद्रह से पंद्रह चला जाएगा, ये हो जाएगा बीस वुमेन बराबर पंद्रह मेन, एक अनुपात एक। तो मेन की स्पीड ये सोलह, सोलह मेन, तो ये चला जाएगा चार, ये चार से ये चला जाएगा इधर, इधर चार से पांच बार, ये चार बार, तो हो जाएगा वुमेन बटा मेन, वुमेन की स्पीड चार की और मेन की स्पीड पांच की। आगे देखिए स्टूडेंट्स, जॉन ने एक लैपटॉप उसके अंकित मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत की छूट पर खरीदा। यदि उसने लैपटॉप अट्ठाईस हजार चार सौ तिहत्तर का भुगतान किया, पच्चीस प्रतिशत छूट मतलब चार रुपए की जगह तीन रुपए में, तो अट्ठाईस हजार चार सौ तिहत्तर बटा तीन, तो उसका अंकित मूल्य चार, तो चार से मल्टीप्लाई तीन चार तीन बारह का दो हासिल की एक, चार संते अट्ठाईस, चार संते अट्ठाईस, अट्ठाईस एक उनतीस का नौ हासिल की दो, चार चौक सोलह और दो अठारह का आठ हासिल की एक, चार अंटे बत्तीस, बत्तीस एक तैंतीस का तीन हासिल की तीन, चार दूनी आठ तीन ग्यारह, इसके अंदर अपन तीन का भाग दे देते हैं, तीन तिया नौ दो, दो तीन सात इक्कीस दो, तीन नौ सत्ताईस एक, तीन छः अठारह, तीन चौक बारह, नौ हजार सत्या कितना हो जाएगा?
तीन, सैंतीस हजार नौ सौ चौंसठ। आगे धन्यवाद स्टूडेंट, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा।